हिंदी सिनेमा और टेलीविजन के मशहूर लेखक Brij Katyal का निधन हो गया है। Brij Katyal लंबे वक्त से Cancer से लड़ रहे थे। ब्रिज जी ने अपनी आखिरी सांस बांद्रा के शांति आवेदन आश्रम में ली। आपको बता दें कि Brij Katyal ने मशहूर फिल्म जब जब फूल खिले की कहानी लिखी थी, जिसके बाद नंदा और शशि कपूर की जोड़ी सुपरहिट साबित हुई। Brij Katyal ने अजूबा, ये रात फिर ना आएगी, किस्मत, सात समुंदर पार जैसी फिल्मों की कहानी के साथ साथ डायलॉग्स भी लिखे थे। साथ ही ब्रिज ने सीरियल दिल लगी और सास की कहानी भी लिखी थी, जिसका डायरेक्शन एक्ट्रेस neena gupta ने किया था। Brij Katyal के निधन की खबर के बाद से bollywood सहित टेलीविजन की दुनिया में शोक की लहर है। आपको बता दें कि Brij Katyal के अंतिम दिनों में neena gupta उनके साथ रही थी। Brij Katyal के निधन के कुछ दिन पहले neena gupta ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक Emotional पोस्ट भी लिखा था, जिसे देखकर हर कोई गमगीन हो गया। Brij Katyal को रेक्टल Cancer था और उनके जाने से इंडस्ट्री को बहुत बड़ी क्षति हुई। हिंदी सिनेमा और टेलीविजन के मशहूर लेखक Brij Katyal का निधन हो गया है। Brij Katyal लंबे वक्त से Cancer से लड़ रहे थे। ब्रिज जी ने अपनी आखिरी सांस बांद्रा के शांति आवेदन आश्रम में ली। आपको बता दें कि Brij Katyal ने मशहूर फिल्म जब जब फूल खिले की कहानी लिखी थी, जिसके बाद नंदा और शशि कपूर की जोड़ी सुपरहिट साबित हुई। Brij Katyal ने अजूबा, ये रात फिर ना आएगी, किस्मत, सात समुंदर पार जैसी फिल्मों की कहानी के साथ साथ डायलॉग्स भी लिखे थे। साथ ही ब्रिज ने सीरियल दिल लगी और सास की कहानी भी लिखी थी, जिसका डायरेक्शन एक्ट्रेस neena gupta ने किया था। Brij Katyal के निधन की खबर के बाद से bollywood सहित टेलीविजन की दुनिया में शोक की लहर है। आपको बता दें कि Brij Katyal के अंतिम दिनों में neena gupta उनके साथ रही थी। Brij Katyal के निधन के कुछ दिन पहले neena gupta ने अपने सोशल मीडिया अकाउंट पर एक Emotional पोस्ट भी लिखा था, जिसे देखकर हर कोई गमगीन हो गया। Brij Katyal को रेक्टल Cancer था और उनके जाने से इंडस्ट्री को बहुत बड़ी क्षति हुई।